दिया दें, वो भी चला भी नहीं है और उसका दिया बुझा दिया। ऐसा ही हुआ और वह मन महसूस कर रह गया और गुरु के बारे में पता नहीं क्या क्या दुर्विचार करने लगा कि ऐसे भी गुरु होते हैं। मैंने तो सुना था कि बड़े ही उच्च कोटि के हैं, लेकिन यहाँ पर तो कुछ और ही दिखाई दे रहा है। बात गहराई की है और गुरु हमेशा हमें गहराई की ओर ले जाते हैं, जहाँ अंतश्चेतना की गहराई में असली रत्न मिलते हैं। पूज्य मुनिवर श्री हमेशा हमको प्रवचनों के बारे में हमने देखा है, जितने दिनों से हम सानिध्य पा रहे हैं, वो अंतर की गहराइयों में डुबोने की बात करते हैं और अपनी चित्त वृत्ति को बदलने की प्रेरणा देते हैं। जिसकी चित्त वृत्ति बदल जाती है उसके वचन बदल जाते हैं, और जिसके वचन भी बदल जाते हैं चित्त वृत्ति के माध्यम से, उसकी काया की क्रिया भी बदल जाती है। फिर उसको अपनी चेतना के स्वभाव में जाने में देर नहीं लगती। यानी महाराज श्री जो अपना जीवन जीते हैं वैसे ही लोगों को अपने साथ में ले चलने की बात करते हैं, और उनके जीवन में न कोई छोटा है न कोई बड़ा, वो तो सभी आत्मा को समान दृष्टि से देखते हैं, और ऐसी दृष्टि विशेष प्रज्ञावान आत्माओं की ही हुआ करती है। हमने सुना था, यस्य नास्ति स्वयं प्रज्ञा शास्त्र तस्य करोति किम, लोचनाभ्याम विहीनस्य दर्पणः किम करिष्यति। यस्य नास्ति स्वयं प्रज्ञा, जिसके पास में स्वयं प्रज्ञा ही नहीं है। ज्ञान तो सबके पास में है, लेकिन प्रज्ञा यानी विवेकवान जो ज्ञान होता है उसी का नाम प्रज्ञा है। जिसके पास में प्रज्ञा नहीं है, शास्त्र तस्य करोति किम, उसके लिए शास्त्र भला क्या कर सकते हैं। जिस प्रकार से लोचनाभ्याम विहीनस्य दर्पणः किम करिष्यति, जिसके पास में आंखें ही नहीं है उसके लिए भला दर्पण क्या कर सकता है। यानी जो व्यक्ति स्वयं पुरुषार्थी नहीं है और अन्य जीवों को या अन्य काल आदि को दोष दे, तो निश्चित रूप से वह स्वयं तो पुरुषार्थी नहीं ही और अज्ञानी भी है, ऐसा हमारे आचार्य भगवान कहते हैं। कहते हैं कि तोड़ यदि दे माली फूल को, इसमें दोष चमन का क्या है, पीवे ना पराग भ्रमर यदि, इसमें दोष सुमन का क्या है, होवे ना विश्वास शास्त्र पर, इसमें दोष प्रभु का क्या है, करे नहीं पुरुषार्थ यदि नर, इसमें दोष कर्म का क्या है। अगर व्यक्ति पुरुषार्थ न करे, कर्म को दोष दे या काल को दोष दे या किसी नौ कर्मों को, किसी व्यक्ति को दोष दे, तो ये व्यर्थ है। हमारे सदगुरु, हमारे मुनिराज हमें हमेशा यही सत्प्रेरणा देते हैं कि हम अपना पुरुषार्थ जागृत करें, जिसको अध्यात्म ग्रंथों में अपना उपादान जागृत करने की बात कही गई है। अगर हमारा उपादान जागृत हो जाता है तो हम बदलेंगे, हमारी प्रवृत्ति बदलेगी, मन वचन काय की प्रवृत्ति बदलेगी, ये निश्चित है। तो जिसके व्यक्ति जिस व्यक्ति के जीवन में अभी अभाव खल रहा है, उसे लग रहा है कि चारों तरफ समस्या ही समस्याएं हैं, और जिनको पाया है उसमें भी अभाव महसूस हो रहा है, तो अभाव तब तक महसूस होता है जब तक स्वभाव का दर्शन नहीं होता। जब स्वभाव का दर्शन हो जाता है तो विभाव विदा हो जाता है और फिर कोई प्रकार का अभाव महसूस नहीं होता। जरा हम गौर करें, हमने अपने इस जीवन में और अतीत के जीवन में क्या-क्या नहीं पाया, लेकिन सब कुछ पाने के बाद में भी क्या पाया? जब तक निज स्वभाव का दर्शन नहीं किया, स्वभाव का दर्शन अपने ही ज्ञान के दर्पण को नहीं जाना, तब तक अपने परमात्मा स्वरूप को कैसे जान पाएंगे? और जब तक मैं परमात्मा स्वरूप हो सकता हूं, ऐसी शक्ति कि जिसमें क्या किया, बस यही स्थिति है कि जहां भगवान होने की क्षमता है लेकिन नर नारकादि पर्यायों में भटकता रहा। बात ऐसी है कि भगवान होने की क्षमता होने के बावजूद भी ये ऐसी पर्यायों में भटकने का मतलब ऐसा है जैसे कोई अधो शरीर में जिस प्रकार से फट्टी होती है उसका पजामा पहन ले और बहुत अच्छे से मलमल का अथवा गोटा किनार लगे हुए अच्छा सा कमीज पहन ले। आपको सुनने में भी बड़ा अटपटा लग रहा होगा, मुझे सोचने में भी थोड़ा लगा कि कैसे पोशाक पहनाऊं। ऐसी पोशाक पहना व्यक्ति कितना अटपटा सा। उसी प्रकार से जिसका स्वभाव तो भगवत स्वरूप है, वह नर नारकादि पर्यायों में विषयों का सेवन करे, बड़ा अटपटा सा लगता है, उचित नहीं लगता। तो आचार्य भगवान हमें यही कहते हैं कि जब तुम्हारे पास में इतनी मेधा है, ज्ञान है, शक्ति है, भगवत स्वरूप होने की क्षमता है, तो फिर ये व्यर्थ में अनंत काल से संसार के इन पर्यायों में भटकने का क्या औचित्य है? हम अपने स्वरूप को जागृत करें और हर बात को ठाने। जैसे संसार की वस्तुओं को पाने के लिए हम ठानते हैं, तो क्यों ना हम अपने भगवत स्वरूप को पाने के लिए ठाने कि आज मुझे अपनी अनंत दुर्गुणों में से एक बुराई को छांटना है। और जब एक एक बुराई छांटते चले जाएंगे, निश्चित रूप से एक दिन ऐसा आएगा कि हमारा स्वभाव प्रकट होगा। हम अपने स्वभाव के सन्मुख हों, उसके प्रति हमारी प्यास जगे, एक ललक जगे, तो निश्चित रूप से हम उसको पाए बिना नहीं रहेंगे, क्योंकि जहाँ चाह है वहाँ राह है। उस व्यक्ति ने भी कुछ चाहा था, लेकिन उसे वो मिला नहीं। उसे लगा कि गुरु ने मुझे धोखा दे दिया है। कारण ये था कि गुरु, गुरु ने तो वह दिया था, चाहते थे कि मैं उसे एक बार वह प्रकाश दिखा दूं, वह मंजिल दिखा दूं, फिर वह अपने ही पैरों से बेधड़क चलता चला जाएगा। लेकिन अभी उसका विश्वास नहीं था, अभी उसके पास में श्रद्धा नहीं थी, और जब विश्वास नहीं होता है वह व्यक्ति चल नहीं पाता है। ये निश्चित बात है।
एक बार चार वस्तुएँ एकत्रित होती हैं तो विश्वास, बड़े ही विश्वास के साथ में कहता है कि मैं गहन रात में, मैं गहन रात में भी बेधड़क चला जाता हूँ। मैं गहन रात में भी बेधड़क चला जाता हूँ। तो उसी वक्त वहाँ पर आकर के बुद्धि ने कहा कि मैं दिन के उजाले में भी भटक जाती हूँ। उजाले में भी भटक जाती हूँ। श्रद्धा ने बड़ी श्रद्धा से भर कि मैं एक कंकर को भी शंकर साबित कर सकती हूँ, किंतु वहीं पर आकर ने आकर के कहा कि हम बोलते हुए शंकर को भी कंकर साबित कर सकते हैं। ये ताकत है उसमें। हमें समझना ये है कि हमारे जीवन में जब तक श्रद्धा और विश्वास नहीं जागेगा तो हम एक कदम भी अपने स्वभाव की ओर चल नहीं पाएँगे। उस मंजिल की ओर जहाँ जाने के बाद में फिर कहीं चलना नहीं होता, जिसके बाद में फिर कुछ भी पाना शेष नहीं होता। जब हम उस स्वभाव की चर्चा करते हैं तो बड़ा आनंद आता है, सुख प्रतीत होता है। हमारी इस छोटी सी कहानी में वह और सोच लेता है कि इनके पास में पारसमणि तो है, लेकिन वो कभी जिक्र में फिर तो मैं अवश्य ही उनसे पारसमणि प्राप्त कर ही लूंगा। और यही सोच करके उनके पास में रहता है। लगभग बारह वर्ष गुजर जाते हैं, कभी भी गुरु ने उस पारसमणि के बारे में कोई जिक्र नहीं किया। सोचने लगा बारह वर्ष व्यतीत हो गए, लेकिन महाराज तो उसकी चर्चा ही नहीं। वो महाराज नहीं थे, उनके गुरु थे जो पारसमणि रखा है उनकी दृष्टि से, क्योंकि अभी दृष्टि में पारसमणि है। समय गुजर दिन उसने कहा बस बहुत हो गया, अब रहना नहीं चाहता। जिसको पाने के लिए आया था आपने कभी जिक्र ही नहीं किया है। तब जाते जाते गुरु कहते हैं, शिष्य जा तो रहे हो, लेकिन एक काम और करके जाओ, वो सामने उसको मेरे हाथ में थमाओ। बड़े ही बेमन से वह उठता है और थैली पकड़ करके लाता, मैली कुचेली थैली थी, और उसी के हाथ में रखे रखे गुरु कहते हैं कि देखो जरा, इस खोला और उसमें से एक डिब्बी निकलती है, लोहे की जंग से भरी हुई डिब्बी। गुरुजी ने कहा इस डिब्बी को, इसके अंदर क्या है? वही जिसको तुम पाने थे। हाँ, वो वही है जिसको तुम पाने के लिए आए हो। इसमें वह पारसमणि। उसने कहा कि जाते जाते भी बुद्धू बना रहे हो, अभी तक कभी चर्चा, और जाते वक्त भी।